हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से GDC eTUTOR के मेडिसिन सीरीज में। आज हम बात करने वाले हैं बहुत ही पॉपुलर क्रीम बेटनोवेट एन के बारे में। जी हाँ, बेटनोवेट एन क्रीम बहुत ही अच्छी मेडिसिन मानी जाती है, खासकर स्किन पे जो बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाते हैं, स्किन पे जो दाग धब्बे, रेडनेस और इचिंग वगैरह होती है, इन सारी समस्याओं को ट्रीट करने के लिए ये क्रीम बहुत ही ज्यादा प्रिस्क्राइब की जाती है और इसका असर भी देखने को मिलता है। तो आज हम जानेंगे बेटनोवेट एन क्रीम में क्या कंटेंट मिला हुआ होता है, किस किस चीज को ट्रीट करने के लिए इसको यूज करते हैं, क्या इसका मैकेनिज्म ऑफ एक्शन होगा, क्या इसका साइड इफेक्ट, क्या प्रिकॉशन और लगाने का सही तरीका क्या है। मतलब इस क्रीम की हम संपूर्ण जानकारी देने वाले हैं। पूरे वीडियो में बने रहिएगा ताकि ज्यादा से ज्यादा जानकारी प्राप्त हो सके। इससे पहले हमने बेटनोवेट सी के बारे में भी बताया था, उसको भी आप डिस्क्रिप्शन से प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं। चलिए स्टार्ट कर देते हैं डियर बेटनोवेट एन क्रीम। जी हाँ, बेटनोवेट एन क्रीम में सबसे पहले बात करेंगे कंटेंट क्या क्या होगा। तो इसमें दो कंटेंट मिला होता है बेटनोवेट। पहला हमारा बीटामेथासोन, जी हाँ, जो कि बेटनोवेट सी में भी मिला हुआ होता था। इसमें अलग क्या है, एन, यानी कि एन से नियोमाइसिन, जी हाँ, नियोमाइसिन मिला होता है 0.5 परसेंट वेट बाई वेट के कंटेंट में, जो कि एक एंटीबैक्टीरियल एजेंट है। इसकी प्राइस की बात कर ली जाए तो चालीस रुपए का एक ट्यूब आता है। कंपनी जो इसे बनाती है वो है ग्लैक्सो स्मिथ क्लाइन। स्टोर इसको 30 डिग्री के बिलो करते हैं। बात करेंगे डियर किस किस चीजों में यूज किया जाता है। जी हाँ, स्किन पे जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन मैंने बताया, जो रेडनेस हुआ, जो इचिंग हुई, जो हमारा फ्लेक्स वगैरह पपड़ी वगैरह छोड़ता है, इन सारी चीजों को ट्रीट करने के लिए, जैसे अर्टिकेरिया हो गया, सोरोसिस हो गया आपका, इंसेक्ट का बाइट हो गया, कुछ स्किन पे इन्फ्लामेशन हो गया, डर्मेटाइटिस यानी कि स्किन पे जो हमारा इन्फेक्शन हो गया, इन सारी चीजों को ट्रीट करने के लिए और चेहरे को पहले जैसा बनाने के लिए ये बेटनोवेट एन क्रीम बहुत ही हेल्पफुल माना जाता है। बात करेंगे डियर किस तरीके से ये वर्क करेगा। जी हाँ, क्या मैकेनिज्म ऑफ एक्शन है। देखिए दो कंटेंट है, हमने बताया था बीटामेथासोन जो हमारा क्या होता है, एक स्टेरॉइडल मेडिसिन है, जो क्या करेगा, प्रोस्टाग्लैंडिन के क्या करेगा, सिक्रीशन को ब्लॉक कर देगा। जी हाँ, प्रोस्टाग्लैंडिन क्या करता था, स्किन को रेड बनाता था, स्किन को स्वॉलो करता था, स्किन को इची करता था। तो इसी प्रोस्टाग्लैंडिन को ये क्या करेगा, बीटामेथासोन ब्लॉक कर देगा, तो स्किन हमारा रेडनेस, स्वॉलो, इची ये सब होना बंद हो जाएगा। नियोमाइसिन क्या होगा, नियोमाइसिन एक तरीके से एंटीबायोटिक है, पता ही है, तो ये क्या करेगा, बैक्टीरियल के ग्रोथ को रोक देगा। कैसे, बैक्टीरियल के अंदर प्रोटीन सिंथेसिस को ही बनना रोक देगा, इनहिबिट कर देगा, जिससे हमारा बैक्टीरिया बनेगा नहीं, तो बैक्टीरियल ग्रोथ नहीं होगी, स्किन पे जो भी बैक्टीरियल इन्फेक्शन है वो हमारा आराम से ट्रीट हो जाएगा। मतलब बीटामेथासोन और नियोमाइसिन के द्वारा जो भी इंफेक्शन, जो भी दिक्कतें थी वो हमारी इस बेटनोवेट एन क्रीम लगाने के बाद सही हो जाती है। बात करेंगे डियर कैसे इसको यूज करना है, तो मेनली ये जो क्रीम होती है बाहरी यानी एक्सटर्नल यूज के लिए ही होती है, और जो इसका डोज होता है, क्या अमाउंट होता है, कैसे लगाना होता है, ये आपके डॉक्टर की सलाह के बाद ही निर्धारित किया जाना चाहिए। बात करेंगे यूज करने से पहले इसके लेवल को अच्छे से पढ़ना चाहिए और जो अफेक्टेड एरिया है जहां अप्लाई करना है उसको अच्छे से क्लीन और ड्राई कर ले लेना चाहिए। फिर बात करेंगे अपने हैंड को, जी हाँ, लगाने के बाद अपने हैंड को अच्छे से धुलना चाहिए ताकि कोई भी कंटामिनेशन ना होने पाए। और ज्यादातर बेहतरीन इफेक्ट देखने के लिए इस क्रीम को रात में लगाना बहुत ही असरदार माना जाता है। बात करेंगे कुछ साइड इफेक्ट की जी हाँ, तो मेनली इसके कुछ साइड इफेक्ट जैसे स्किन पे हेयर ग्रोथ हो सकता है, स्किन थोड़ी सी लूज हो सकती है, स्किन थोड़ा सा डार्क भी हो सकता है, स्किन पे थोड़ा सा इरिटेशन, बर्निंग सेंसेशन, थोड़ा सा जलन हो सकती है। साथ ही साथ स्किन पे जहां पे लगाओगे थोड़ा स्किन लूज या थिन हो सकता है या इचिंग की कंडीशन उत्पन्न हो सकती है। तो ये सारी हमारी साइड इफेक्ट की बात हो गई। सो डियर स्टूडेंट, ये थी आपके बेटनोवेट एन क्रीम। जी हाँ, बेटनोवेट एन क्रीम बहुत ही पॉपुलर मेडिसिन और इसको बहुत ही ज्यादा खरीदा जाता है और बहुत ही ज्यादा बेचा जाता है। तो इस क्रीम की जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। अगली मेडिसिन, अगली दवाई किसके बारे में बताएं उसको भी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखेगा। और मेडिसिन की जानकारी चाहिए तो चैनल के प्लेलिस्ट सेक्शन में जाके और मेडिसिन की जानकारी आप प्राप्त कर सकते हो। चलिए मिलते हैं किसी अगले वीडियो में किसी अगले टॉपिक के साथ। तब तक के लिए thank you so much, all the very best.